और अब बात fit india movement की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में fit india movement की शुरुआत की। इस मौके पर भारत की सांस्कृतिक और कलात्मक विरासत के जरिए न्यू इंडिया को प्रधानमंत्री ने फिटनेस मंत्र दिया। PM Modi ने फिटनेस का ये अभियान घर घर तक पहुंचाने की अपील की और ये भी बताया कि उनको फिटनेस के लिए मूवमेंट क्यों शुरू करना पड़ा।
व्यायामात् लभते स्वास्थ्यम दीर्घायुषम बलम सुखम आरोग्यम परमम भाग्यम स्वास्थ्यम सर्वार्थ साधनम।
Welcoming.
प्रधानमंत्री मोदी ने देश में पहले स्वच्छता अभियान का अलख जगाया,
स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने, देश से अपने ये वादा कर लिया हमने।
उसके बाद विश्व में योग दिवस की धाक जमाई और अब मोदी सरकार ने देश की सेहत को लेकर बड़ा अभियान छेड़ा है। इस अभियान की बुनियाद खड़ी है भारत के लोक रंगों, लोक उत्सवों और लोक नृत्यों पर। देश की राजधानी से हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद को याद किया गया और देश की सेहत के लिए सबसे बड़े अभियान की शुरुआत हो गई। देश को सेहत का नया मंत्र देते वक्त भी प्रधानमंत्री मोदी ने देश की विरासत, संस्कृति और खेलों को तरजीह दी। इंदिरा गांधी स्टेडियम में fit india movement की शुरुआत हुई तो भारत की गौरव गाथा के साथ।
मैं भारत हूं। मेरे पांच हजार साल के संस्कार, मेरे हर एक प्रांत की विविधता जो तुम्हें रखती है जीवंत और सहज। मेरा गौरवशाली इतिहास वो जड़ें हैं जिससे बल पाकर तुम ऊपर उठते हो, जो तुम्हें याद दिलाता है विश्व गुरु होने की, जिसका हर सुनहरा अध्याय तुम्हें प्रेरणा देता है राणा प्रताप का बल, चाणक्य की चतुराई और बुद्ध की शांति सब मेरे ही अस्तित्व का हिस्सा हैं। ये मेरा वो रूप है जो तुम रचते आ रहे हो।
fit india movement के मौके पर सरकार ने उन भूली हुई विरासतों, खेलों और संस्कृतियों को हमारे समाज के बीच फिर से जिंदा करने की कोशिश की, जिन्हें न्यू इंडिया में पुराना मान लिया गया है।
इतिहास की नदियों से सींच कर अपने तन मन को तुम्हारे ही हाथों से निखारी गई ऐसी मूरत जो तुम्हें अपनी जैसी लगती है।
प्रधानमंत्री की कोशिश रही कि भारत के पारंपरिक लोक नृत्य, पारंपरिक खेलों पर एक बार फिर देश गौरव करे और इन्हें जीवन में उतारकर fit india movement के साथ साथ भारत के गौरवशाली अतीत को भी जिए।
मैं भारत हूं, खुशहाल, सशक्त और फिट
दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में भारत की तमाम कलाओं, नृत्यों और कई तरह की तलवारबाजियों का जौहर दिखाया गया।
होता है।
कलारी पयट्टू भारत की अपनी मार्शल आर्ट है, लेकिन भारत के लोग इसके बारे में कम ही जानते हैं। भारत की फिटनेस के बहाने भारत की बात ही इस मंच से देश के सामने रखी गई।
लड़के और लड़कियों दोनों द्वारा खेला जाने वाला खो खो गति और फुर्तीलेपन की परीक्षा है। ये रखता है इंद्रियों को पैना और जांघों को मजबूत।
प्रधानमंत्री का मकसद तो न्यू इंडिया है, लेकिन एक ऐसा न्यू इंडिया जिसे अपनी परंपराओं, अपनी विरासत, अपनी संस्कृति पर गौरव हो।
से खेला जाने वाला गिल्ली डंडा लंबी दूरियां नापने का प्रतीक है।
इसीलिए फिटनेस इंडिया मूवमेंट की थीम भारत की इन्हीं कलाओं पर और ऐसे खेलों पर रखी गई जिनसे हमारा समाज धीरे धीरे कट रहा है।
इससे बढ़ता है मानसिक संतुलन व आंखों और हाथों में तालमेल। दंगल करने से बढ़ती है बाहों की शक्ति और शरीर की फुर्ती, जो बचपन के सुहाने दिनों की याद दिलाता है। इससे बढ़ती है दिमाग की एकाग्रता और निशाना साधने की माहिरी।
मेरे सबसे प्राचीन खेलों में से एक कबड्डी अपनी सीमाओं से आगे जाकर प्रतिस्पर्धी से जूझने की प्रेरणा देता है, साथ ही बढ़ाता है सांस पर नियंत्रण और कंधों में ताकत।
अस्सी के दशक में गांव-गांव खेले जाने वाले ये खेल आज शायद बहुत कम इलाकों में खेले जाते हों। fit india movement का मकसद सिर्फ कसरत को ही बढ़ावा देना नहीं है, बल्कि अपनी लोक विरासत को बढ़ावा देना भी है।
दंगल करने से बढ़ती है बाहों की शक्ति और शरीर की फुर्ती।
यहां प्रस्तुति में जितनी बातें बताई गई हैं उसी को अगर हम गांठ बांध ले और एकाध दो एकाध दो को जिंदगी का हिस्सा बना ले, मैं नहीं मानता हूं कि फिटनेस के लिए मुझे कोई उपदेश देने की आवश्यकता पड़ेगी।
fit india movement के मौके पर भारत की उत्सवों की शानदार झांकी देखने को मिली, तो भारत के तमाम ऐसे लोक नृत्य भी पेश किए गए जो fit india movement को भी आगे बढ़ा सकते हैं और हमारी विरासत को भी सहेज सकते हैं।
सबसे प्राचीन शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम अपनी मुद्राओं के लिए प्रसिद्ध है। इसका अभ्यास देता है दिल और हड्डियों को मजबूती। भांगड़ा ढोल की थाप के साथ हर खुशी के मौके पर रंग जमाता है। साथ ही ये बढ़ाता है स्टैमिना और बनाता है शरीर को गठीला।
आज ले रहे जो संकल्प, ये संकल्प निभाना है। छोटे छोटे कदमों से बड़ा बदलाव लाना है। मुझसे होगी शुरुआत।
मोदी का फिटनेस मंत्र यंग इंडिया के लिए तो था ही, साथ में भारत के उन नौनिहालों को भी फिटनेस का मंत्र दिया गया जिनके कंधे पर देश का भविष्य बनाने की जिम्मेदारी है।
मम्मी, टीवी का रिमोट कहाँ है? मेरा हीरो ही सबसे पावरफुल है। फिर से आज टीवी पर समय नहीं गवाऊंगा, चार दीवारों के बाहर खेलने मैं जाऊंगा, यारों को डिब्बे के बाहर की दुनिया दिखलाऊंगा, कितना टीवी देखना है इसकी समझ जगाऊंगा।
आज देश के ज्यादातर बच्चे तकनीकी खेलों में उलझे हैं और बच्चों की खानपान की आदतें भी बदल रही हैं। लेकिन यहाँ बच्चों ने शपथ उठाई कि मैदानों में उछल कूद भी मचाएंगे और जंक फूड की आदत को भी दूर भगाएंगे।
Pizza, burger, French fries, pizza burger की रट अब और नहीं लगाऊंगा, साफ हाथ से पौष्टिक खाना ही अब मैं खाऊंगा। अब आया खाने में स्वाद, मुझसे हो रही शुरुआत, संतुलित आहार बनेगा जीवन का आधार।
प्रधानमंत्री मोदी ने सेहत अभियान छेड़ते हुए इस मूवमेंट की जरूरत भी बताई।
टेक्नोलॉजी ने हमारी ये हालत कर दी है कि हम चलते कम है और वही टेक्नोलॉजी हमें गिन गिन के बताती है कि आज आप इतने स्टेप्स चले, अभी पांच हजार स्टेप नहीं हुए, दो हजार स्टेप नहीं हुए, और हम मोबाइल पर देखते रहते हैं।
भारत देश ही है जिसने दुनिया को योग का सूत्र दिया, जिसने कई तरह के मार्शल आर्ट्स और आत्मरक्षा की कलाएं दुनिया को दी। लेकिन आज के दौर में हमारे ही देश में इन कलाओं को भुलाया जाने लगा है। प्रधानमंत्री ने इस मौके पर देश को याद दिलाया कि फिटनेस का फंडा हमारे पूर्वजों के दौर से ही चला आ रहा है।
व्यायाम से ही स्वास्थ्य, लंबी आयु, शक्ति और सुख की प्राप्ति होती है। निरोगी होना परम भाग्य है और स्वास्थ्य से अन्य सभी कार्य सिद्ध होते हैं।
तकनीक, विज्ञान, अंतरिक्ष, खेल जगत में अपने हुनर के झंडे गाड़ चुके देश में fit india movement की शुरुआत हो चुकी है, क्योंकि दौड़ती भागती जिंदगी के इस दौर में देश बीमारियों के गर्त में गिर रहा है। फिटनेस की जागरूकता के बगैर देश में मामूली बीमारियां भी जानलेवा बनने लगी हैं।
fit india movement पूरी तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपनी स्टाइल वाला मेगा शो था, जिसमें उन्होंने बड़े आसान शब्दों में समझा दिया कि सेहत तो सब कुछ है। प्रधानमंत्री मोदी ने उन खतरों से आगाह भी किया जिनसे निपटने के लिए देश भर में फिटनेस का अभियान चलाए बिना काम नहीं चलने वाला है। ये खतरा उन जानलेवा बीमारियों का भी है जो बिगड़ी लाइफस्टाइल से पैदा हुई है।
मैं भारत हूं। मेरे पांच हजार साल के संस्कार, मेरे हर एक प्रांत की विविधता जो तुम्हें रखती है जीवंत और सहज।
मौका राष्ट्रीय खेल दिवस का था, इसीलिए खेल कूद तो होना ही था। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मकसद इस भव्य आयोजन से कहीं ज्यादा बड़ा था। उन्होंने ये मंच सजवाया ही इसलिए था क्योंकि उन्हें देश को डराए बिना ये समझाना था कि फिट रहने के लिए खेल कूद, नाच गाना जरूरी है।
मेरी कलाओं में भी फिटनेस है। सबसे प्राचीन शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम अपनी मुद्राओं के लिए प्रसिद्ध है।
इस साधारण सी बात पर असाधारण तरीके से अमल करने की जरूरत आन पड़ी है।
व्यायामशाला में जाओ और पसीना हो जाए उतना करिए। तो बोले ठीक है, कल से जाऊंगा। तो दूसरे दिन बोले मैं व्यायामशाला पहुंच गया और ये हमारे जो कुश्तीबाज होते हैं वो लोग अखाड़े में अपनी कुश्ती कर रहे थे। बोले जाकर के मैं देखने लगा और देखते ही मेरा पसीना छूट गया। तो मुझे लगा कि मेरी एक्सरसाइज हो गई। आज भारत में डायबिटीज, हाइपरटेंशन जैसी अनेक लाइफस्टाइल डिसीज बढ़ती जा रही है। कभी कभी तो सुनते हैं परिवार में बारह पंद्रह साल का बच्चा डायबिटिक पेशेंट हो गया। अपने आसपास देखिए तो आपको अनेक लोग इनसे पीड़ित मिल जाएंगे। आप सभी बहुत बहुत अभिनंदन के अधिकारी हैं। ये नए
प्रधानमंत्री मोदी ने लाइफस्टाइल की वजह से पैदा हुई बीमारियों का जो खतरा हल्के फुल्के ढंग से समझाया वो कितना भयानक है, आप Indian Council of Medical Research यानी आई सी एम आर की तीन साल पुरानी रिपोर्ट पढ़कर इसका अंदाजा लगा सकते हैं।
आई सी एम आर के नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की दो हज़ार पंद्रह सोलह की रिपोर्ट में पाया गया कि भारत में पंद्रह से उनचास साल के लोगों के लिए हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर ने महामारी का रूप धारण कर लिया है। पंद्रह से उनचास साल की उम्र में हर दस में से एक महिला और सात में से एक पुरुष को हाइपरटेंशन है, जो आगे चलकर दिल की बीमारी में तब्दील हो सकता है। लाइफस्टाइल की वजह से जिन बीमारियों ने देश को जकड़ रखा है उनमें डायबिटीज, मोटापा और कैंसर भी शामिल है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे से पता चला था कि देश में पंद्रह करोड़ से ज्यादा लोग मोटापे, चार करोड़ से ज्यादा लोग टाइप टू डायबिटीज और पंद्रह लाख से ज्यादा लोग कैंसर की गिरफ्त में हैं। इससे खतरनाक बात यह है कि लाइफस्टाइल की वजह से पैदा होने वाली बीमारियों से उन्नीस सौ नब्बे में सैंतीस फीसदी लोगों की मौत हुई थी, जबकि दो हज़ार सोलह में यह आंकड़ा लगभग बासठ प्रतिशत का था।
यानी जीवन में शारीरिक गतिविधि सहज हुआ।
प्रधानमंत्री ने हार्ट अटैक का हवाला देकर लोगों को आगाह किया कि उम्र की दुहाई देकर सेहत के साथ लापरवाही बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कभी जो बीमारी बुजुर्गों की मानी जाती थी वो अब नौजवानों के लिए काल बनने लगी है।
फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी बदली, ज्यादा जोर दिया गया। पहले हम सुनते थे कि पचास साठ की उम्र के बाद हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है, लेकिन आज कभी कभी khabar आती है तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल का नौजवान बेटा बेटी चले गए, हार्ट अटैक आ रहा है। ये स्थिति वाकई बहुत चिंताजनक है, लेकिन इन सारी स्थितियों में भी उम्मीद की एक किरण भी है। अब आप सोचेंगे कि इन बीमारियों के बीच भी उम्मीद की किरण की बात कैसे कह रहा हूं। मैं स्वभाव से बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग करने वाला इंसान हूं, इसलिए मुझे उसमें से भी कुछ अच्छी चीजें मैं ढूंढ के निकालता हूं। साथियों, लाइफस्टाइल डिसीज हो रही है लाइफस्टाइल डिसऑर्डर की वजह से, और लाइफस्टाइल डिसऑर्डर को हम लाइफस्टाइल बदल के उसमें बदलाव करके उसको ठीक भी कर सकते हैं।
हार्ट अटैक के बारे में अब भी लोगों को गलतफहमी है कि ये शहरों की बीमारी है, जबकि medical science journal the Lancet की रिपोर्ट में बताया गया है कि दो हज़ार से दो हज़ार पंद्रह के बीच भारत के ग्रामीण इलाकों में पुरुषों में दिल की बीमारियां चालीस प्रतिशत और महिलाओं में छप्पन प्रतिशत बढ़ी हैं। शहर हो या गांव, तीस साल से उनहत्तर साल की उम्र के लोगों पर दिल की बीमारियों का खतरा बढ़ गया है। भारत में हर साल जितनी मौतें होती हैं उनमें पच्चीस फीसदी मौतों की वजह दिल की बीमारियां ही हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने उन लोगों का भ्रम भी दूर किया जिन्हें लगता है कि साधन संपन्न लोगों का बीमारियां कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
भारत में ही अचानक इस तरह की जरूरत महसूस हुई हो, ऐसा नहीं है। समय के साथ ये बदलाव सिर्फ भारत में ही आ रहा है, ऐसा भी नहीं है। पूरे विश्व में आज इस तरह के अभियानों की जरूरत महसूस की जा रही है। अनेक देश अपने यहां फिटनेस के प्रति अवेयरनेस बढ़ाने के लिए बड़े बड़े अभियान चला रहे हैं।
प्रधानमंत्री मोदी ने fit india movement को सेहत ही नहीं बल्कि सफलता का महामंत्र भी बताया।
सिर्फ कुछ लोगों को फिट रहने से नहीं, बल्कि पूरे देश के फिट रहने से ही देश का फायदा होगा। नया भारत का हर नागरिक फिट रहे, अपनी ऊर्जा बीमारियों के इलाज में नहीं, बल्कि खुद को आगे बढ़ाने में, अपने परिवार, अपने देश को आगे बढ़ाने में लगाए। इस दिशा में हमें आगे बढ़ना होगा।
वसंत के आगमन पर किया जाने
उम्मीद है कि fit इंडिया मूवमेंट का ये मेगा शो जब लोगों को याद आएगा तो उन्हें प्रधानमंत्री की नसीहत भी याद आएगी कि थोड़ी कसरत, थोड़ा खेलकूद अगर रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन जाए तो शरीर फिट और जिंदगी सुपर हिट हो जाएगी।
योग मेरे इतिहास का वो गहना जिससे मिलती है मानसिक और शारीरिक शक्ति।
प्रधानमंत्री मोदी ने fit india movement को घर घर की जरूरत बताया, लेकिन इसका ये मतलब कतई नहीं है कि इसके लिए आपको अपना काम धाम छोड़कर आंदोलन करना है। इंडिया को फिट रखने के लिए तो बस इतना ही काफी है कि सब लोग सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट अपने लिए निकालें, थोड़ा खेले कूदें या फिर मस्ती में झूम ही ले। ये जीरो इन्वेस्टमेंट वाला मूवमेंट है जिसमें सौ प्रतिशत रिटर्न की गारंटी है।
मैं भारत हूं। मेरे पांच हजार साल के संस्कार, मेरे हर एक प्रांत की विविधता जो तुम्हें रखती है जीवंत और सहज।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का fit india movement का मंत्र भारी भरकम बिल्कुल नहीं है। हर आदमी फिट रहे तो इंडिया अपने आप फिट रहेगा और सेहत दुरुस्त रखने का इंतजाम तो भारत की संस्कृति का हिस्सा है।
वसंत के आगमन पर किया जाने वाला बिहू सुरीली बांसुरी और लोक धुनों पर मस्ती से झूमता है। ये देता है कंधे, कलाई और पीठ को लचीलापन। नवरात्रों की भक्ति से भरपूर गरबा ये रखता है शरीर को संतुलित और देता है पैरों को बल।
चाहे शास्त्रीय नृत्य हो या फिर लोक नृत्य, मन की उमंग और तन की तंदुरुस्ती के लिए कुछ देर थिरकना काफी है।
चाव से खेला जाने वाला गिल्ली डंडा लंबी दूरियां नापने का प्रतीक है। इससे बढ़ता है मानसिक संतुलन व आंखों और हाथों में तालमेल।
खेल कूद से बॉडी फिट रहती है, इतना तो हर कोई जानता है, लेकिन भारत के पारंपरिक खेल खेलकर भी आप fit india movement को सफल बना सकते हैं।
या कांचा के नाम से मशहूर एक ऐसा निराला खेल जो बचपन के सुहाने दिनों की याद दिलाता है। इससे बढ़ती है दिमाग की एकाग्रता और निशाना साधने की माहिरी।
अगर खेलना, कूदना और नाचना बचपना लगे तो योग आजमा लीजिए। योग और फिटनेस के लिए मशहूर अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी कुंद्रा ने fit india movement में हिस्सा लिया और उससे पहले वीडियो जारी करके बताया कि हफ्ते में तीन दिन सिर्फ बीस मिनट ही फिट रहने के लिए काफी।
Exercise, even if it means for twenty minutes, three times a week. Make that effort and you will see the change.
और जो लोग बहुत उम्र दराज हैं उनके लिए क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने खुश और तंदुरुस्त रहने का तरीका अपने अंदाज में बयां किया।